जैसा कि हमें पता है कि जाड़े की मुख्य जो सब्जी फसल हैं उनमें कीट और रोग और व्याधि है। जैसे मान लेते हैं फल बेधक हो गया, फल छेदक हो गया, तो ये फल में घुस के काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे आपके टमाटर की फसल हो गई, तो इसके लिए हमें क्या करना है, पहले तो ये करना है कि जो भी वो जो कीट है, फल बेधक कीट जो घुस के फल को ख़राब कर चुका है, सारे फलों को इकट्ठा करके हमें नष्ट कर देना चाहिए। दूसरा, हम दवा का उपयोग अगर करते हैं तो कीटनाशक है इंडोक्साकार्ब या क्यूनलफॉस, इसका लगभग एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में मिला के हमें उसका छिड़काव करना चाहिए। उसके बाद हमें और क्योंकि ठंडा का मौसम है, जाड़े का मौसम है, तो पाला की भी समस्याएँ होती है, तो पाले की समस्या से निजात पाने के लिए या बचाव के लिए हमें निरंतर हल्का हल्का सिंचाई करना चाहिए। एक बार ज़्यादा सिंचाई करने से अच्छा है कि हम हल्की हल्की सिंचाई करें।
जानकार कहते हैं कि कई प्रकार के रोग भी सब्जियों में लगते हैं जाड़े के मौसम में। ऐसे में ये ज़रूरी है कि आप उन रोगों की पहचान कर समय पर रहते हुए उनका निदान करें, क्योंकि अगर देरी करेंगे तो पौधों का विकास रुकेगा, पत्ते झुलस जाएँगे, फलों पर असर पड़ेगा और फिर आपको अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाएगा। इसीलिए जानकार जो भी बातें आपको सलाह दे रहे हैं, जो भी आपको बता रहे हैं, उसका आ, ख्याल रखें, उस पर पूरी तरह से अमल रखें।
तरह तरह की बीमारियाँ अलग अलग फसल में होती है, जैसे अल्टरनेरिया हो गया हमारा, पत्ता गोभी, फूल गोभी सब्जी में, उसके बाद में झुलसा रोग हो गया, तो इसके लिए हमें मैंकोजेब दवा आती है, उसका प्रयोग करना चाहिए। और अन्य कीट की बात करें तो शुरुआती में हम नीम आधारित जैसे नीम तेल, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ सावधानियां बरतना चाहिए जाड़े में, जैसे कि मान लीजिए हम फूल गोभी या पत्ता गोभी का हार्वेस्टिंग करते हैं, तुड़ाई करते हैं, तो अगर हम फूल गोभी का बात करें तो ऐसी अवस्था में करना चाहिए जब पूरा साफ हो, सफ़ेद हो और उसमें कोई भी दाग ना लगा हो। उसके बाद में ये ध्यान देना चाहिए कि फूल गोभी के फूल के साथ पत्ता का दो चक्र अवश्य लें, क्योंकि जो पहला चक्र ऊपरी चक्र होता है उसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। आलू की खुदाई से 20 से 25 दिन पहले हमें आलू की जो पत्तियां होती है, ऊपरी भाग होती है, उसे काट कर हटा देना चाहिए और 20 से 25 दिन तक आलू के कंद को ज़मीन के नीचे ही छोड़ देना चाहिए। इससे ये होता है कि हार्वेस्टिंग खुदाई के बाद आलू का जो स्किन होता है वो मजबूत हो जाता है और जल्दी घिसता नहीं है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है।